दोस्तों, हॉस्टल की लाइफ तो बहुत ज़्यादा अनोखी होती है, लेकिन बहुत बार ये हॉस्टल हमारे लिए सरदर्द भी बन जाती है और हमारे जान पर भी आ जाती है। लेकिन दोस्तों, बहुत बार ऐसा भी होता है कि सीनियर की रैगिंग के चलते बहुत सारे छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं और अपने आप को ही मार देते हैं। कुछ ऐसे ही कॉन्सेप्ट के ऊपर बनाई गई है आज की ये कंप्लीट वेब सीरीज़। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ school of lies web series के बारे में, जिसे फाइनली रिलीज़ कर दी गई है डिज्नी हॉटस्टार पर। सीरीज़ के टोटल एट एपिसोड रिलीज़ किए गए हैं और हर एक एपिसोड लगभग 25 टू 30 मिनट्स की हैं। सीरीज़ को चाहे तो आप अपने फैमिली के साथ भी बैठकर देख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं थोड़ा बहुत इस सीरीज़ की स्टोरी के बारे में। दोस्तों, सीरीज़ की स्टोरी की अगर हम बात करें तो सीरीज़ की स्टोरी शुरू होती है एक प्राइवेट बोर्डिंग स्कूल से, जहां पर अचानक से ही एक बच्चा गायब हो जाता है। लेकिन असल में यह बच्चा किडनैप कर लिया जाता है या फिर मार दिया जाता है या फिर कहीं वो अकेले ही अपने आप चला जाता है। इस मिस्ट्री को रिवील करने की कोशिश की गई है इस पूरे वेब सीरीज में। सीरीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो सीरीज की स्टोरी भले ही स्ट्रॉन्ग है, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, ये कंप्लीट सीरीज बहुत ही स्लो तरीके से प्रेजेंट की गई है। यानी कि इस सीरीज के आठ एपिसोड देखते देखते हो सकता है कि आपको बहुत बार उबासी आ जाए और हो सकता है कि आप इसे जल्दी खत्म करने के चक्कर में एक आध एपिसोड स्किप भी कर दे। सीरीज की एक छोटी सी मिस्ट्री को लगभग एट एपिसोड तक खींचा गया है। इवन जब आप इस सीरीज को देखेंगे तो सीरीज को देखने के बाद आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात चल रही होगी कि इस सीरीज को चाहे तो हम चार एपिसोड में भी देख सकते थे, लेकिन दोस्तों बीच के बहुत सारे ऐसे एपिसोड हैं जिसमें सिर्फ डायलॉग बाजी दी गई है और इन सीरीज में कोई भी महत्वपूर्ण चीज नहीं दिखाई गई है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस सीरीज की रेटिंग के बारे में। तो दोस्तों अगर मैं इस सीरीज को रेटिंग दूं तो मैं इसे रेटिंग दूंगा फाइव में टू पॉइंट टू स्टार, क्योंकि मेरे लिए ये सीरीज रही काफी हद तक एवरेज, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि बिलो एवरेज। सीरीज की स्टोरी सिंपल है, लेकिन इस सीरीज को बहुत ही ज्यादा मिस्टीरियस बनाने की कोशिश की गई है। लेकिन इसके लास्ट के एपिसोड को देखने के बाद आपके दिमाग में सिर्फ यही चल रही होगी कि इतने देर तक हमने जिस सीरीज को देखा उसके बाद मिस्ट्री बस इतनी सी रिवील हुई, और आप ये सोच रहे होंगे कि इस कंप्लीट सीरीज के अगर हम एपिसोड वन और टू देख लेते और इसके बाद डायरेक्ट अगर सेवन और एट देख लेते तो भी ये कंप्लीट सीरीज हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाती है, क्योंकि बीच के एपिसोड्स में कुछ भी नहीं दिखाया गया है। हल्की फुल्की डायलॉग बाजी और हल्के फुल्के टीचर्स के कुछ टेंशन्स को इस सीरीज में दिखाने की कोशिश की गई है। तो दोस्तों सीरीज की स्टोरी तो काफ़ी हद तक अच्छी है, लेकिन सीरीज की प्रेजेंटेशन काफ़ी हद तक स्लो है, इवन बोरिंग भी आप कह सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि इस सीरीज़ को हम देखें या ना देखें, तो दोस्तों सीरीज़ देखना ना देखना पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन सीरीज़ देखने से पहले ये बात जरूर याद रखें कि ये कंप्लीट सीरीज़ बहुत ही स्लो तरीके से प्रेजेंट की गई है। सीरीज़ में एक्शन मारधाड़ कुछ भी नहीं है। सीरीज़ की मिस्ट्री भी आपको उतनी भी इंटरेस्टिंग नहीं लगने वाली है। इवन इसकी मिस्ट्री भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का रिव्यू पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।